Welcome back students. Students, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे phylum Annelida. इस वीडियो के अंदर हम एनसीईआरटी बेस्ड डिस्कस करेंगे phylum Annelida के क्या इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स हैं। स्टूडेंट्स, अगर आप चैनल पे बिल्कुल नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स तक हमारी वीडियोस पहुंचें और वो बेनिफिट हासिल करें। स्टूडेंट्स, आइए स्टार्ट करते हैं phylum Annelida को। इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स क्या हैं उनको हम स्टडी करते हैं। सबसे पहले चीज़ हैबिटेट। हैबिटेट इनकी डाइवर्स टाइप है, यानी बहुत सारी जगहों पे पाए जाते हैं। दे मे बी एक्वाटिक, पानी में रहने वाले, पानी में भी फ्रेश वाटर भी हैं और मैरीन भी हैं। टेरेस्ट्रियल भी हैं, उसमें फ्री लिविंग भी हैं, लेकिन सम पैरासाइट्स भी हैं। लाइक Leech, वो पैरासाइट है। कुछ फ्री लिविंग भी हैं और कुछ मैरीन है, like NERIES. Level of organisation, इनका ऑर्गन सिस्टम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, like circulatory system, like digestive system, इस तरह से इन यहाँ ऑर्गन सिस्टम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है। सिमेट्री इनकी बायलेटरल है, germ layers triploblastic, ectoderm, mesoderm और एंडोडर्म इनके अंदर मौजूद है। सीलोम, ये सिलोमेट्स हैं, सीलोम इनके अंदर मौजूद है, इसलिए इनको हम सिलोमेट्स कहते हैं। इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर है जिसको मैंने रेड से मेंशन किया है, इनकी बॉडी के ऊपर सेगमेंट्स होते हैं और इनको METAMERICALLY SEGMENTED एनिमल्स भी कहा जाता है। ये लेटिन वर्ड से निकला है एनुलस। एनुलस का मतलब है लिटिल रिंग्स, इसीलिए इस फाइलम का नाम phylum Annelida है, क्योंकि इनके मेंबर्स जो होते हैं इनकी बॉडी के ऊपर छोटे छोटे रिंग लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं, इसीलिए इनको हम एनालिड्स कहते हैं। लोकोमोशन यानी चलते किसकी मदद से हैं, इनमें सीटा भी होते हैं और पैरापोडिया भी होते हैं जो लोकोमोशन में हेल्प करते हैं। Except leeches, unjointed chitinous setae are often present. उसके अलावा इनमें है लॉन्गिट्यूडनल सर्कुलर और लॉन्गिट्यूडनल मसल्स होते हैं जिनकी मदद से ये मूव कर सकते हैं, जिनकी मदद से ये लोकोमोशन शो कर सकते हैं। Aquatic annelids like NERIES, and NERIES जो है इनका एक मेंबर है, वो पानी में रहने वाला होता है। उसमें अपेंडेज जो है, लेटरल अपेंडेज, वो पैरापोडिया है, उसमें पैरापोडिया की मदद से मूव कर सकता है। और earthworm में सीटा होता है जिसकी वजह से वो मूव कर सकते हैं। सर्कुलेटरी सिस्टम इनका क्लोज होता है और एक्सक्रीशन एक स्पेशल ऑर्गन इनके पास है जिसको नेफ्रीडिया कहा जाता है। Excretion with the help of nephridia, और वो नेफ्रीडिया ऑस्मोरेगुलेशन में भी हेल्प करता है, यानी वाटर बैलेंस को मेंटेन करने में हेल्प करता है और एक्सक्रीशन में भी हेल्प करता है।
ये वो स्ट्रक्चर है जिसको हम सेप्टल नेफ्रीडिया कहते हैं। आप देख सकते हैं इसमें डिफरेंट पार्ट्स को शो किया गया है। देखिए ये जो नीचे वाला पार्ट है इसको टर्मिनल पार्ट कहा जाता है और ऊपर वाले को एपिकल पार्ट कहा जाता है। ये हर सेगमेंट में मौजूद हैं, इनको सेप्टल नेफ्रीडिया कहा जाता है। ये हेल्प करते हैं एक्सक्रीशन में भी और ये हेल्प करते हैं ऑस्मो रेगुलेशन में भी। नर्व सिस्टम कैसा है? Paired ganglia connected by lateral nerves to double ventral nerve cord, यानी नर्व सिस्टम इनका कोई उतना डेवलप नहीं है। रिप्रोडक्शन इनमें सेक्सुअल टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन होती है। NERIES an aquatic form is dioecious but earthworm and leeches are monoecious. जो इक्वेटिक है वो, जो NERIES है वो डाइशियस है, लेकिन earthworm और लीचेस जो है वो मोनोइशियस है। इंपॉर्टेंट एग्जांपल इसमें NERIES हैं, फेरिटीमा, earthworm, हिरुडीनिया। हिरुडीनिया को लोकली हम ब्लड सकिंग Leech भी कहते हैं, फेरिटीमा को लोकली हम earthworm भी कहते हैं। क्लासिफिकेशन, इस फाइलम को फोर डिफरेंट क्लासेस में डिवाइड किया गया है। वो फोर डिफरेंट क्लासेस क्या हैं? Polychaeta, Oligochaeta, Hirudinea and Archiannelida. Polychaeta में NERIES आता है, उसके अलावा पॉली का मतलब बहुत सारे इनके यहाँ सेगमेंट्स होते हैं। ओलिगोचीटा का मतलब फ्यू सेगमेंट्स इनमें मौजूद हैं, जैसे फेरिटीमिया, लुम्ब्रिक्स, ट्यूबिफेक्स। फेरिटीमिया यानी earthworm ओलिगोचीटा में आता है। हिरुडीनिया में हमारे पास जो हिरुडीनिया दैट इज Leech इसमें मौजूद है, इनमें दो सक्कर्स होते हैं, अपर साइड पर लोअर साइड मौजूद है। आर्च एनेलिडिया जो है ये उतना कोई प्रोमिनेंट इसमें क्लास नहीं है, इसमें बहुत कम मेंबर्स होते हैं। इस तरह से phylum Annelida के कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स और क्लासिफिकेशन। स्टूडेंट्स वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स तक पहुँचे। थैंक्स।